इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Ayurveda Diabevidha capsule बोतल 10 प्राकृतिक जड़ी बूटियों से बनी है और अग्न्याशय कोशिकाओं को फिर से जीवंत करने और कार्बोहाइड्रेट को विनियमित करने में मदद कर सकती है। कैप्सूल में गुड़मार यानी कि चीनी को नष्ट करने वाला, विजयसार, पनीर के फूल, मीठी, नीम, हल्दी, ब्राह्मी, मंडुकपर्णी और शिलाजीत जैसे प्राकृतिक तत्व शामिल हैं। कैप्सूल में इन सामग्रियों को मिलाने से स्वस्थ जीवन शैली और लिपिड चयापचय को बनाए रखने में मदद मिल सकती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कैप्सूल में गुड़मार यानी कि चीनी को नष्ट करने वाला की उपस्थिति अवशिष्ट बीटा कोशिकाओं के पुनर्जनन, पुनरुद्धार द्वारा इंसुलिन स्राव को उत्तेजित करने में मदद कर सकती है। दो, इस कैप्सूल में मौजूद विजयसार प्राकृतिक रूप से चीनी की लालसा को कम करने में मदद कर सकता है। तीन, पनीर के फूल इंसुलिन के बेहतर उपयोग के लिए अग्न्याशय की बीटा कोशिकाओं को ठीक करने में मदद कर सकते हैं। चार, इस कैप्सूल में मौजूद मीठी ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म पर काम कर सकती है। पाँच, शिलाजीत तंत्रिका अंत से व्यक्तियों को अनुभव होने वाली झुनझुनी दर्दनाक भावना को खोने की ऊर्जा दे सकता है। छह, कैप्सूल स्टार्च के ग्लूकोज में टूटने को कम करने में मदद कर सकता है, जिससे बदले में स्वस्थ रक्त ग्लूकोज का स्तर बढ़ता है। सात, ये आयुर्वेदिक कैप्सूल कायाकल्प करने में मदद कर सकते हैं। आठ, ये थकान, थकावट और बार बार पेशाब आने की भावना को कम करने में मदद कर सकता है। नौ, कैप्सूल में कोई अतिरिक्त परिरक्षक नहीं है। दस, यह अग्न्याशय के कार्य को विनियमित करने और चयापचय में सुधार करने में मदद कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।